हेलो फ्रेंड, मैं आनंद राज आप सब देखिए Bihar University का चार अप्रैल से एग्जाम स्टार्ट होने वाला है। B.Ed1st year का सेशन तेईस पच्चीस का। देखिए कोर्स वन का बता दिए थे कि कौन कौन पाँच Impotant Question पढ़ लीजिएगा। वैसे ही Course-2 जो Contemporary India And Education है उसका भी हम बताएँगे कि बेस क्वेश्चन कौन पाँच पाँच पढ़ लीजिएगा कि वो एग्जाम ऐसे हम वी वी आई करवाए हैं वो तो देख ही लीजिएगा, लेकिन पाँच क्वेश्चन आपको कौन पढ़ के जाना है एग्जाम में जो आपके एग्जाम में आने की संभावना है। तो देखिए आपको पाँच क्वेश्चन बेस क्वेश्चन आपको बताते हैं कि पाँच यूनिट आपका अस्सी नंबर का पेपर होता है, एक क्वेश्चन सोलह नंबर का होता है। तो आपको बेस क्वेश्चन आपको बताते हैं कि पाँच क्वेश्चन पाँच यूनिट में कौन पढ़ के जाइएगा, वो पढ़ ही के जाइए क्योंकि उससे रिलेटेड आपका क्वेश्चन रहता है, समझे। यदि किन्हीं को नोट्स चाहिए सभी कोर्स का नहीं लिए हैं अभी तक तो इस नंबर पर व्हाट्सएप करके नोट्स ले सकते हैं, पंचानवे छिहत्तर डबल जीरो चौबीस जीरो एक पर, समझ गए। आपको कुछ पेमेंट करके नोट्स प्रोवाइड करवा दिया जाएगा पंचानवे छिहत्तर डबल जीरो चौबीस जीरो एक पर। इस नंबर पर व्हाट्सएप करके नोट्स के बारे में जानकारी ले सकते हैं। चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। देखिए आपका जो Course-2 है Contemporary India And Education, पाँच यूनिट में आपका दस क्वेश्चन दिया जाएगा। प्रत्येक यूनिट से एक एक प्रश्न का चयन करते हुए आपको कुल पाँच प्रश्नों का जवाब देना है। तो देखिए हम बेस क्वेश्चन आपको बताते हैं, समझे। वी वी आई पहले देख लीजिएगा। देखिए बेस क्वेश्चन करने का मतलब कि उससे रिलेटेड क्वेश्चन आता है। जैसे आपका यूनिट वन है तो देखिए उसमें शिक्षा से रिलेटेड आपका एक क्वेश्चन पूछा ही जाएगा, समझे। तो आप एक शिक्षा अच्छा से पढ़ लीजिएगा कि शिक्षा क्या है, उसका उद्देश्य वगैरह, समझे, परिभाषा, ये सब अच्छा से आप पढ़ के जाइए कि यूनिट वन में आपका शिक्षा से रिलेटेड ही आपका क्वेश्चन आता है। एग्जाम में पाँचों क्वेश्चन आपको लिख के आना है, कोई भी पाँच पाँच पूछेगा तो पाँचों लिखना है, छोड़ना नहीं, चार लिख के नहीं चलाना है। आपको कैसे भी करके पाँचों क्वेश्चन लिख के आना है। हम आपको बता भी दिए हैं एग्जाम में कैसे लिखना है, समझे। तो पहला यूनिट में आप लोग शिक्षा से रिलेटेड एक क्वेश्चन पढ़ ही के जाइएगा, समझ गए। दूसरा यूनिट जो आता है आपका, देखिए इसमें आयोग के बारे में पूछेगा, समझे, या संविधान से रिलेटेड क्वेश्चन इसमें रहता है कि धर्मनिरपेक्ष, बंधुत्व, समझे, समाजवादी न्याय के बारे में बताना होता है, समझे, और या कोठारी कमीशन या मुदालियर आयोग। तो देखिए इसमें आप कोठारी कमीशन पढ़ लीजिएगा, समझे। और इसमें जो क्वेश्चन आएगा आपका संविधान से रिलेटेड, जैसे धर्मनिरपेक्ष क्या होता है, तो आप जानते हैं कि धर्मनिरपेक्ष क्या होता है कि कोई भी देश का जो अपना धर्म नहीं होता है, समझे, वहाँ पर कोई भी आदमी कोई भी धर्म को अपना सकता है, प्रचार प्रसार हुआ, वो धर्मनिरपेक्ष हुआ। तो ये सब आप लिख सकते हैं, संविधान से रिलेटेड जो क्वेश्चन आएगा उससे आप लिख सकते हैं, समझे। या इसमें क्वेश्चन ऐसे भी आएगा कि शिक्षा किसी भी देश के आर्थिक विकास में कैसे मदद करती है। तो देखिए ये चीज़ जो शिक्षा से जोड़ते हुए, क्योंकि जब शिक्षा होगा तब टेक्नोलॉजी होगा, जब टेक्नोलॉजी होगा तब उस देश का विकास हो सकता है, समझे। तो ये सब चीज़ आप लिख सकते हैं। तो जो यूनिट टू है तो कोठारी कमीशन पढ़ लीजिएगा, थोड़ा मुदालियर आयोग भी देख लीजिएगा, समझे। और दूसरा क्वेश्चन संविधान से आएगा, या शिक्षा आर्थिक विकास में कैसे मदद करता है, या शिक्षा सामाजिक परिवर्तन कैसे लाता है, तो उसी से यूनिट वन का क्वेश्चन पढ़िएगा, शिक्षा उसी से भी हो जाएगा, समझे। जब शिक्षा होगा तो आप क्या होगा कि दूसरे देश की संस्कृति को जानिएगा। जैसे हम लोग पश्चिमी सभ्यता को अपना रहे हैं तो कैसे अपना रहे हैं, शिक्षित हो रहे हैं, वहाँ के पढ़ रहे हैं। तो कहने का मतलब क्या हुआ कि शिक्षा ही क्या होती है, सामाजिक क्रांति लाती है, सामाजिक सांस्कृतिक क्रांति लाती है। तो यूनिट टू में आप कोठारी कमीशन पढ़ लीजिएगा, समझ गए, इंपॉर्टेंट लग रहा है, समझे। संविधान से रिलेटेड आएगा तो आप लिख ही दीजिएगा। देखिए यूनिट थर्ड जो आपका है, देखिए इसमें क्वेश्चन एक दर्शन से आपका रहेगा ही रहेगा, समझे। एक दर्शन से क्वेश्चन आता है और एक वाद से आता है, समझे। तो इसमें आदर्शवाद या मानवतावाद इम्पोर्टेंट है, समझे। लेकिन एक क्वेश्चन आपका, तो आप दर्शन पढ़ ही के जाइएगा, दर्शन क्या है, दर्शन की परिभाषा देते हुए शिक्षा और दर्शन पर मतलब क्या संबंध है, समझ गए। यानी शिक्षा या दर्शन एक सिक्के के दो पहलू है, ऐसे भी आ जाता है। दर्शन से आपका एक क्वेश्चन रहेगा ही रहेगा, समझे। दर्शन इंपॉर्टेंट है और इससे एक क्वेश्चन हर साल बनता है। यूनिट थर्ड में आपका दर्शन से एक क्वेश्चन रहेगा, समझ गए। दूसरा आपका आता है वाद से, तो इस बार आदर्शवाद आने की संभावना है या मानव, मानवतावाद बोल सकते हैं, समझे। तो दर्शन आप लोग अच्छा से पढ़ के जाइएगा, समझ गए। एक क्वेश्चन दर्शन से आएगा, एक क्वेश्चन आपका वाद से आता है, समझ गए। तो दर्शन अच्छा से पढ़ के जाइएगा, समझ गए। दर्शन से क्वेश्चन रिलेटेड रहता ही है, समझे। और आपका आदर्शवाद एक क्वेश्चन आएगा कि आदर्शवाद, देखिए ये जो आदर्शवाद या मानवतावाद या जो भी आपका प्रकृतिवाद है, समझे, ये सब का जो एक फॉर्मेट होता है, समझ गए, कि उसका पहले इंट्रोडक्शन लिखना है, फिर उसका, उसके अनुसार शिक्षा क्या है, उसके अनुसार पाठ्यक्रम क्या है, शिक्षण विधि क्या है, स्कूल क्या है, शिक्षक क्या है, तो हर में ये चीज़ आएगा। तो एक पढ़ लीजिएगा तो आप लिख सकते हैं अच्छा से, समझे। अब हम लोग आते हैं यूनिट फोर में। देखिए यूनिट फोर में आपका दो क्वेश्चन आएगा, एक विदेशी थिंकर पूछा जाता है, एक इंडियन थिंकर पूछा जाता है। महात्मा गांधी, विवेकानंद, ये सब इंडियन हो गए, विदेशी हो गए, फ्रोबेल हो गए, रूसो हो गए, जॉन डीवी हो गए, समझे। तो देखिए सबका वही है, आप सिर्फ इंट्रोडक्शन में देखिएगा डेट ऑफ बर्थ वगैरह, कहाँ जन्म लिया, यही अलग होगा, बात बाकी समझे बहुत चीज़ मैच करता है। जैसे उनके अनुसार शिक्षा क्या में क्या कहा गया है, उनके अनुसार शिक्षण विधि कैसा होना चाहिए, दर्शन कैसा होना चाहिए, शिक्षा दर्शन क्या है, पाठ्यक्रम क्या है, स्कूल क्या है, समझे।
अनुशासन कैसा होना चाहिए, तो देखिएगा एक फॉर्मेट होता है, आप एक पढ़ लीजिएगा ना तो उसी के आधार पर आप लिख सकते हैं, समझे। आप सिर्फ प्रस्तावना थोड़ा देख लीजिएगा, मतलब इंट्रोडक्शन में डेट ऑफ बर्थ ये सब थोड़ा जगह, बाद बाकी आप वही चीज़ से कोरिलेट करके आप लिख सकते हैं, समझे। तो रूसो पूछे या आपका विवेकानंद पूछे, समझे, उसका आप इंट्रोडक्शन देके एक फॉर्मेट बना लीजिएगा और उसी फॉर्मेट के आधार पर वहाँ लिख सकते हैं, आपका अच्छा से लिख सकते हैं। तो यूनिट इसमें थिंकर से आता है आपका क्वेश्चन, या तो विदेशी, एक विदेशी पूछता है और एक मतलब भारतीय रहता है, समझे। तो विवेकानंद आप पढ़ के जाइएगा, समझ गए। अब आते हैं हम लोग रूसो देख लीजिएगा। अब आते हैं यूनिट थर्ड में आर टी यानी राइट टू एजुकेशन आपका बहुत इंपॉर्टेंट है, समझ गए। और एक आप शैक्षिक अवसरों की समानता, ये दोनों में से एक क्वेश्चन आपका रहेगा। तो यही पांच यूनिट पाँच में इतना क्वेश्चन देख लीजिएगा आपका, मतलब बेस क्वेश्चन हुआ, इससे क्वेश्चन आता है, समझा। वी वी आई जो किए हो तो देख ही के जाइएगा, लेकिन ये पांच क्वेश्चन अच्छा से पहले पढ़ के जाइएगा, इसी से कोरिलेट करके आपका क्या रहेगा एग्जाम में क्वेश्चन रहेगा, समझ गए होंगे। तो ये पांच यूनिट में शिक्षा देख लीजिएगा, दूसरा में कोठारी कमीशन और शिक्षा से रिलेटेड यूनिट टू में आता है संविधान से। यूनिट थर्ड में दर्शन अच्छा से पढ़ के जाइएगा, यूनिट फोर में थिंकर से आएगा, समझे, इंडियन और आपका विदेशी। और यूनिट फाइव में आप देख लीजिएगा R T right to education, और फिर उसके बाद शैक्षिक अवसरों की समानता। Thank you.